हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको mahindra thar के जो है यहाँ पे टॉप सेलिंग मॉडल जो इसका पेट्रोल में आता है उसको फाइनेंस में लेना है, तो उनको जानना है कि कितनी जो है इसमें मिनिमम डाउन पेमेंट पर हम इसको फाइनेंस में ले सकते हैं और इसका ऑन रोड प्राइस क्या चल रहा है, मुझे कितनी जो है महीने की मेरी किस्त बनेगी, और उनको जानना है कि कौन सी ऐसी बैंक है जो mahindra thar में जो है आपको ऑफर वगैरह प्रोवाइड कर रही है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में हम देने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करेगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका ऑन रोड प्राइस क्या चल रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हो जो इसका पेट्रोल में टॉप सेलिंग मॉडल आता है जिसका नाम है L X four star hard top, ex showroom price है इसका चौदह लाख बहत्तर हजार पाँच सौ एक रुपए, आर टी ओ है एक लाख सैंतालीस हजार दो सौ पचास, इंश्योरेंस होगा छियासी हजार छह रुपए, अदर्स होगा चौदह हजार सात सौ पच्चीस। ऑन रोड प्राइस दिल्ली के हिसाब से आपका बनेगा सत्रह लाख बीस हजार चार सौ बयासी रुपए। तो ये इसका पेट्रोल में देखिए टॉप सेलिंग मॉडल रहा जिसका ऑन रोड प्राइस हमने दिल्ली के हिसाब से आपको बताया हुआ है कि क्या चल रहा है इस समय सत्रह लाख बीस हजार। अब हम देख लेते हैं इसको आप कितनी जो है मिनिमम डाउन पेमेंट पर फाइनेंस में ले सकते हो। तो यहाँ पे जैसे आप आ सकते हो और यहाँ पे आप देख सकते हो मिनिमम आपको यहाँ पे एक लाख बहत्तर हजार रुपए की मिनिमम डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी इस मॉडल को लेने के लिए, जो कि इसके ऑन रोड प्राइस का लगभग दस परसेंट होगा। तो दस परसेंट आप डाउन पेमेंट कर सकते हो, नाइन्टी परसेंट आप loan अमाउंट ले सकते हो। तो पंद्रह लाख अड़तालीस हजार चार सौ बयासी का आपको जो है यहाँ पे loan अमाउंट लेना पड़ेगा। अब इस loan की भी आपकी देख लेते हैं किस्त, यहाँ पे हम आ जाते हैं Car Loan के सेक्शन में, अमाउंट डाल देते हैं पंद्रह लाख अड़तालीस हजार का। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो हमने यहाँ पे लिया हुआ है वो आपका साढ़े नौ परसेंट के हिसाब से लिया हुआ है और loan टेन्योर आप मैक्सिमम सात साल के लिए ले सकते हो किसी भी बैंक से। अगर आप ज़्यादातर बैंक के जो है वो सात साल के लिए Car Loan प्रोवाइड करती है, कुछ ऐसी बैंक भी हैं जो आठ साल के लिए भी आपको Car Loan प्रोवाइड करती है। तो अगर हम देखिए महीने की किस्त देखें तो मेरी बनेगी पच्चीस हजार तीन सौ आठ रुपए की। टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा पांच लाख सत्तर हजार का और टोटल पेमेंट करनी होगी इक्कीस लाख पच्चीस हजार रुपए की। ये अभी हमने फर्स्ट वाला केस बताया जिसमें हम मिनिमम डाउन पेमेंट कर रहे थे एक लाख बहत्तर हजार रुपए की। अब इसमें हम डाउन पेमेंट बढ़ा के देखिए साढ़े छह लाख रुपए करते हैं तो दस लाख सत्तर हजार चार सौ बयासी का आपको loan अमाउंट लेना पड़ेगा। आप इस loan की भी आपकी देख लेते हैं किस्त क्या बनेगी, रेट ऑफ इंटरेस्ट 9.5% और सात साल के लिए ले रहे हैं तो मेरी महीने की किस्त अब बनेगी सत्रह हजार चार सौ छियानवे रुपए। टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा तीन लाख निन्यानवे हजार, टोटल पेमेंट करनी पड़ेगी चौदह लाख उनहत्तर हजार रुपए। अब हम चलते हैं तीसरे और आखिरी केस में जिसमें हम डाउन पेमेंट को बढ़ा के फिफ्टी परसेंट करते हैं। तो देखिए हम फिफ्टी परसेंट अगर हम डाउन पेमेंट करते हैं जो कि आपकी होती है आठ लाख साठ हजार रुपए, तो इतना ही देखिए आपको यहाँ पे loan भी लेना पड़ रहा है। अब इस loan की भी आपकी देख लेते हैं किस्त क्या बनेगी, यहाँ पे अमाउंट डाल दिया सबसे पहले, रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम है, टेन्योर भी हमने सात साल रखा है। तो मेरी महीने की किस्त बनेगी आप चौदह हजार चौसठ रुपए, इंटरेस्ट मुझे पे करना पड़ेगा तीन लाख बीस हजार, टोटल पेमेंट करनी पड़ेगी ग्यारह लाख इक्यासी हजार। तो इसमें हमने बताया कि अगर आप देखिए मिनिमम डाउन पेमेंट करते हो तो आपकी महीने की किस्त बन रही थी पच्चीस हजार रुपए। इसके अलावा अगर आप साढ़े छह लाख रुपए की डाउन पेमेंट कर रहे थे तो आपकी महीने की किस्त बन रही थी सत्रह हजार रुपए की आपकी महीने की किस्त बन रही थी। अब आप देख सकते हो अगर आप फिफ्टी परसेंट जो कि होती है आपकी आठ लाख साठ हजार रुपए की डाउन पेमेंट कर रहे हो तो आपकी महीने की किस्त बनेगी चौदह हजार चौसठ रुपए। इस तरीके से आप डिटेल से इस emi calculator पे अपना मंथली emi और टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट करके देख सकते हो।
और भी देखिए काफी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे कि जितने ईयर्स के लिए आपने loan लिया उन सब ईयर्स का आप प्रिंसिपल और इंटरेस्ट देख सकते हो। किसी भी साल के किसी भी मंथ का जो है प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग अलग भी चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। अब हम यहाँ पे बताने वाले हैं, अगर आपको किसी बैंक के Car Loan के ऑफर जानने हैं वो आप इस वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको हर बैंक का देखिए, यहाँ पे होम loan हो, पर्सनल loan हो, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card के आपको ऑफर वगैरह के लिंक इस वेबसाइट पर देखने को मिल जाएंगे। तो इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं mahindra thar पे आपको जो है ऑफर कौन सा बैंक जो है प्रोवाइड कर रहा है। तो देखिए जो यस बैंक है वो देखिए यहाँ पे Car Loan आपको प्रोवाइड कर रहा है mahindra thar के लिए, जिसमें इसमें आपको क्या फीचर्स वगैरह मिलेंगे। तो hundred percent on road price पर जो है यहाँ पे यस बैंक फाइनेंस करता है। आपको कोई भी मिनिमम डाउन पेमेंट करने की जरूरत नहीं है अगर आप यस बैंक से लेते हो तो। फिर यहाँ पे अगर आपको used car, second hand car भी ले रहे हो उसके लिए भी आप loan ले सकते हो। यहाँ पे मैक्सिमम देखिए आप पाँच करोड़ तक का जो है मैक्सिमम loan ले सकते हो। यहाँ पे जो है क्विक रिस्पॉन्स होता है, आपका जो loan एप्लीकेशन फॉर्म है वो जल्दी प्रोसेस वगैरह किया जाता है। अब यहाँ पे बात करते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चलता है, फीस एंड चार्जेस क्या लगते हैं। तो ऐसे क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट देख सकते हो nine point seven five percent के अराउंड जो यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका लगता है। और प्रोसेसिंग फीस अगर आप new car loan ले रहे हो तो उसके लिए एक परसेंट लगती है आपकी प्रोसेसिंग फीस आपके loan अमाउंट का। यहाँ पे मिनिमम एक लाख रुपए और मैक्सिमम पांच करोड़ तक का आप loan ले सकते हो। मिनिमम एक साल, मैक्सिमम सात साल के लिए यहाँ पे hundred percent on road price पर आपको फाइनेंस करा जाता है। प्री पेमेंट चार्जेस भी यहाँ पे लगते हैं, तीन से छह परसेंट के अराउंड आपके लग सकते हैं। इसके अलावा जो है यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंटेशन चार्जेस है, जैसे कि देख सकते हो छह सौ रुपए आपके पार्ट प्रीपेमेंट चार्जेस, तीन परसेंट ऑफ प्रिंसिपल लगेंगे। Stamp duty charges state wide अलग अलग लगते हैं। Loan कैंसिलेशन चार्जेस एक हजार रुपए लगेंगे। लेट पेमेंट चार्जेस दो परसेंट लगेगा। क्रेडिट चार्जेस पचास रुपए तक आपके लग सकते हैं। तो ये देख सकते हो यस बैंक में Car Loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट और चलता है। अब यहाँ पे अगर आपको Car Loan लेना है, इसके कुछ जैसे फीचर्स वगैरह देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट में ठीक ठाक, यहाँ पे जैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट हमने बताया आपको क्या चल रहा है। इंस्टेंट सैंक्शन आपके किया जाता है, hundred percent on road price पर फंडिंग करी जाती है आपको। फेवरेबल loan या टेन्योर, मतलब यहाँ पे मैक्सिमम आप छियानवे मंथ के लिए loan ले सकते हो। रीपेमेंट आपको काफी अच्छी स्कीमें मिल जाएंगी यहाँ पे। अब यहाँ पे इजी आप बैलेंस ट्रांसफर भी करा सकते हो। कोई भी देखिए यहाँ पे सैलरीड इंडिविजुअल हो गया, सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो गया, पार्टनरशिप फर्म, पब्लिक और प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज वगैरह चलाता है तो वो लोग जो है यहाँ से Car Loan के लिए अप्लाई कर सकता है। अगर आपको भी यस बैंक से जो है Car Loan लेना है तो उसके लिए आप जो है यहाँ पे इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो और रिक्वेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे रिक्वेस्ट कॉल का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, या आप जो है क्यू आर कोड के थ्रू भी आप जो है कर सकते हो और रिक्वेस्ट कॉल के थ्रू करोगे तो यस बैंक के जो एग्जीक्यूटिव होंगे वो आपको कॉल बैक करेंगे और उस पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन देंगे कि किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आपको loan प्रोवाइड किया जाएगा। फिर आप नियरली ब्रांच में विजिट करके यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पे यस बैंक में Car Loan का जो है यहाँ पे mahindra thar के लिए जो है एक ऑफर वगैरह अच्छा चल रहा है, जिसको आप जो है चेकआउट कर सकते हो। तो आई होप वीडियो हमारा आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आपके इस कार के फाइनेंस के बारे में हमसे जानना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।